Hello friends, welcome back to my YouTube channel CNC Guru Mahendra Verma और मैं MAHENDRA VERMA आज आपके लिए एक बहुत ही बेहतरीन वीडियो लेके आया हूं। आज मैं आप लोगों को lathe machine के main parts के बारे में बताने वाला हूं। वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और मेरे सोशल मीडिया नेटवर्क को ज्वाइन कर लीजिए ताकि कोई भी नया आने वाला वीडियो हो तो सबसे पहले जानकारी आप तक जो है वो पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हम लोग बात करेंगे lathe machine की हिस्ट्री के बारे में कि lathe machine क्या है और lathe machine जो है वो कहाँ से आई। तो सबसे पहले हम लोग lathe machine के बारे में जान लेते हैं कि lathe machine क्या है। औद्योगिक क्रांति के लिए खराद बहुत ही महत्वपूर्ण था। इसे मशीन टूल्स की जननी के रूप में जाना जाता है क्योंकि यह पहला मशीन टूल था जिसके कारण अन्य मशीन टूल का आविष्कार हुआ। तो दोस्तों, जो हमारी lathe machine होती है उसको जो है वो मदर ऑफ मशीनरी भी कहा जाता है क्योंकि एक प्रकार का एक मशीन टूल होता है और सबसे पहले जो है वो इस lathe machine का जो है वो निर्माण हुआ और इसी lathe machine के कारण है जो है आप देख रहे हैं कि आजकल के ज़माने में बहुत सारी मशीनें जो है वो आई हुई हैं। तो वो lathe machine के कारण ही जो है वो इतनी औद्योगिक क्रांति जो है वो बढ़ी है। तो आगे बढ़ते हैं हम लोग। सबसे पहले हम लोग lathe machine के जो मेन main parts होते हैं तो उनके बारे में हम लोग जानकारी प्राप्त करेंगे। तो दोस्तों, lathe machine के अंदर बहुत सारे parts होते हैं, जैसे कि lathe machine का हेड स्टॉक, lathe machine का tail stock, carriage, cross slide, taper slide, chip tray, बहुत सारे ऐसे parts होते हैं। तो सभी parts के बारे में आज हम लोग बिल्कुल डिटेल से जानकारी जानेंगे कि किस पर पार्ट का क्या काम होता है। हम लोग बिल्कुल डिटेल से इसके बारे में जानकारी प्राप्त करने वाले हैं। तो वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक आप लोगों ने बने रहना है। तो सबसे पहले हम लोग हेड स्टॉक के बारे में जानेंगे कि हेड स्टॉक क्या होता है। तो हेड स्टॉक जो है वो clamp on left hand end of the bed, मतलब जो मशीन का जो लेफ्ट हैंड साइड होता है, एंड होता है, वहाँ पे जो है वो उसको हेड स्टॉक कहते हैं। हेड स्टॉक स्पिंडल के अंदर बहुत सारे जो parts होते हैं, तो आप यहाँ पे ड्राइंग में देख रहे हैं इस प्रकार का जो आपको पार्ट दिखाई दे रहा है, तो ये हमारी मशीन का जो है वो हेड स्टॉक होता है। तो हेड स्टॉक के अंदर बहुत सारे जो parts है वो आते हैं। ये आपका हेड स्टॉक है। यहाँ पर देखिए कौन कौन से जो parts है आपको ये हेड स्टॉक में देखने को मिलते हैं। तो इनके बारे में हम लोग बिल्कुल जो है वो डिटेल से जानकारी जो है वो प्राप्त करेंगे। तो हेड स्टॉक जो है वो क्या होता है, हेड स्टॉक के टाइप्स के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। तो हेड स्टॉक के अंदर सबसे पहले कोन पुली हेड स्टॉक, तो ऐसी मशीन जिनके द्वारा जो मोटर से जो है वो पावर ट्रांसमीटर जो होती है वो कोन पुली के द्वारा होती है, तो उसको हम लोग जो है वो कौन पुली हेड स्टॉक कहते हैं। तो आप यहाँ पे स्क्रीन में देख रहे हो कि मशीन के अंदर जो पुली होती है वो इसमें लगी होती है, कौन पुली के द्वारा स्टेप्ड पुली जो है वो उसमें लगी होती है। तो इसको जो है वो पावर ट्रांसमिट जो स्पिंडल को होती है तो वो जो है वो कौन पुली के द्वारा होती है। तो दूसरे नंबर पे आपका आता है geared type head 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 stock. तो कुछ मशीनों के अंदर जो है वो गियर बॉक्स वाला जो हेड स्टॉक वो होता है। तो गियर बॉक्स के द्वारा जो है वो गियर्स गरारियों के द्वारा जो है वो पावर ट्रांसमिट की जाती है, जिससे आपका जो स्पिंडल है वो डायरेक्टली जो है वो घूमता है और <clears throat> आसानी से जो है वो इसको जो है वो हम लोग ऑपरेट कर सकते हैं। तो दो प्रकार के आपके जो है वो हेड स्टॉक होते हैं। आगे बात करेंगे हम लोग lathe machine के बेड की बात करेंगे। तो बेड क्या होता है मशीन के अंदर? The bed is a large horizontal structure और beam that use to support the parts of the machine like the headstock and tailstock. तो मशीन के जो है वो सपोर्ट करने के लिए, स्ट्रक्चर को सपोर्ट करने के लिए हॉरिजॉन्टल जो है वो स्ट्रक्चर होता है, तो उसको हम लोग बेड कहते हैं, जिसके अंदर आपके जो हेड स्टॉक एंड टेल स्टॉक के जितने भी पार्ट्स होते हैं वो इसके अंदर जो है वो फिट होते हैं। तो इस प्रकार के जो आप यहाँ पे देख रहे हैं इसको जो है मशीन का जो है वो बेड कहते हैं। तो यह बहुत ही मजबूत होता है। यहाँ पे इसके अंदर कौन कौन से टाइप्स के जो बेड हैं वो आते हैं, हम लोग आज इसके बारे में बिल्कुल डिटेल से पढ़ने वाले हैं। तो टाइप्स ऑफ बेड के बारे में हम लोग सबसे पहले पढ़ेंगे वी टाइप बेड। तो ऐसा बेड जिसकी जो स्लाइड्स होती हैं वो वी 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 वाली स्लाइड्स बनी होती हैं, तो उसको हम लोग जो है वो वी टाइप बेड कहते हैं यहाँ पे। तो उसके बाद में हम लोग पढ़ेंगे सेकंड नंबर पे फ्लैट बेड। तो जिसकी जो स्लाइड्स होती है वो बिल्कुल फ्लैट होती है। यहाँ पर ये वाली फ्लैट जो है वो बिल्कुल फ्लैट है। तो ये वाला जो आ, <clears throat> आपका बेड होता है वो फ्लैट बेड जो है वो होता है। तो उसके बाद में हम लोग पढ़ेंगे गैप बेड। तो इस प्रकार से जो आपका स्पिंडल के चक के बीच में जो थोड़ा सा गैप बच जाता है, ये है यह आपका गैप बेड भी होता है। ओके, और उसके बाद में हम लोग पढ़ेंगे कॉम्बिनेशन बेड। तो कॉम्बिनेशन बेड के अंदर जो है वो दोनों प्रकार की जो है वो स्लाइड्स होती है, आपकी वी स्लाइड भी होती है और आपकी फ्लैट स्लाइड भी होती है। तो इस प्रकार के बेड को आप लोग जो है वो कॉम्बिनेशन वाला बेड जो है वो कह सकते हैं। उसके बाद में हम लोग आगे पढ़ेंगे lathe machine चक। तो चक जो होता है वो क्या होता है, सबसे पहले हम लोग आपको चक के बारे में बताते हैं। तो lathe machine के अंदर कोई भी पार्ट जो होता है उसको क्लैंप करने के लिए और डी क्लैंप करने के लिए जो पार्ट होता है आपका उसको हम लोग चक कहते हैं। तो different types of the chuck जो है वो lathe machine के अंदर जो है वो यूज़ किए जाते हैं। तो सबसे पहले हम लोग लेथ के चक के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। तो सबसे पहले फोर जा चक जो है, इस प्रकार का जो चक आप देख रहे हैं इसको जो है वो फोर जा चक कहते हैं, क्योंकि इसके अंदर चार जबड़े लगे होते हैं और यह बिल्कुल इंडिपेंडेंट होता है। और इसके जो चारों जबड़े होते हैं, ये चारों जबड़ों को आपको की से बिल्कुल टाइट करना होता है। इसमें आप जो है वो अनइक्वल पार्ट जो होते हैं वो आप इसके अंदर आसानी से जो है वो इसमें फिट कर सकते हैं। जिस प्रकार से कोई आपको कोई स्क्वायर पार्ट पकड़ना है, रेक्टेंगल पार्ट पकड़ना है, तो इस प्रकार के कोई भी पार्ट जो होते हैं, जो अनइक्वल पार्ट होते हैं, उनको भी आराम से आप जो है वो पकड़ सकते हैं। उसके बाद में जो आप आता है आपका दूसरे नंबर पे, उसको हम लोग थ्री जा चक कहते हैं। तो यह जो आप चक देख रहे हो इसको थ्री जा मतलब तीन जबड़े वाला चक जो है वो ये ऑटोमेटिकली जो है वो पार्ट को बिल्कुल सेंटर के अंदर पकड़ता है। तो यह जो है वो थ्री जा चक होता है, इसमें तीन जबड़े लगे होते हैं। उसके बाद में हम लोग बात करेंगे मैग्नेटिक चक। तो मैग्नेट वाले जो चक आते हैं, जो चुंबकीय चक होते हैं, वो उनको हम लोग जो है वो मैग्नेटिक चक कहते हैं, वो भी हमारी lathe machine में यूज़ होते हैं। उसके बाद में कॉलेट चक आते हैं। तो छोटे छोटे पार्ट्स को पकड़ने के लिए मशीन के अंदर जो है वो कॉलेट चक का भी जो है वो उपयोग किया जाता है। और उसके बाद में आप लोगों को बताता हूँ मैं एयर और हाइड्रोलिक ऑपरेटेड चक। तो इस प्रकार के जो automatically air and hydraulic operated chuck होते हैं वो भी इस्तेमाल किए जाते हैं। तो ज़्यादातर यह सीएनसी जो टर्निंग मशीनें होती हैं उनके अंदर जो है वो न्यूमेटिक एंड हाइड्रोलिक जो ऑपरेटेड चक होते हैं वो यूज़ किए जाते हैं। उसके बाद में यूज़ होता है आपका ड्रिल चक। तो ड्रिल जो है वो ड्रिल को पकड़ने के लिए आपका जो ड्रिल चक है उसको यूज़ किया जाता है। तो ड्रिल चक जो है उसके साथ में एक इसकी जो की आती है, तो ये इस की के द्वारा जो है वो ड्रिल को जो है वो टाइट किया जाता है यहाँ पे। ओके, तो हम लोग आगे बढ़ते हैं। कैरेज एंड कैरेज पार्ट्स। तो कैरेज क्या होता है? Carriage is a located between the head stock and tail stock on the lathe bed guide ways that can be moved along the bed either towards और वे फ्रॉम the head stock. मतलब आपका ये है कि कैरेज आपका जो है वो हेड स्टॉक और टेल स्टॉक के बीच में जो फिटेड पार्ट्स होते हैं उसको हम लोग जो है वो कैरेज कहते हैं। तो कैरेज जो है वो किस प्रकार से आपको दिखाई देता है, अभी आपने देखा ये, तो ये वाला जो पार्ट होता है आपका, इसको जो है वो हम लोग कैरेज कहते हैं। तो सबसे पहले इसके अंदर जो कैरेज के अंदर जो पार्ट्स लगे होते हैं वो सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं। तो कंपाउंड स्लाइड क्या होती है, तो इस प्रकार की जो स्लाइड लगी होती है जिसके अंदर आपकी जो डिग्री वगैरह कटी होती है, तो वो वाली जो स्लाइड होती है उसको हम लोग कंपाउंड रेस्ट कहते हैं, ठीक है। इसको टेपर स्लाइड भी कहते हैं हम लोग। और उसके बाद में हम लोग जो है वो सैडल, तो इसको हम लोग सैडल कहते हैं। यहाँ पर जो आप स्लाइड देख रहे हो ये वाली स्लाइड जो होती है इसको हम लोग सैडल के नाम से जानते हैं। उसके बाद में क्रॉस स्लाइड, तो यहाँ पर ये वाली जो स्लाइड होती है तो इसको जो है हम लोग क्रॉस स्लाइड कहते हैं, जहाँ से आप <clears throat> डायमीटर के अंदर कोई भी डेप्थ ऑफ कट लेते हैं तो इसको जो है आप लोग क्रॉस स्लाइड जो है वो कहते हैं। उसके बाद में हम लोग जो है वो आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर जो ड्राइंग होती है, इसके बाद में लीनियर स्लाइड का यूज़ हम लोग करते हैं। तो लीनियर स्लाइड जो है वो आपकी ये वाली जो स्लाइड होती है इसको हम लोग जो है वो लीनियर स्लाइड जो है वो हम लोग कहते हैं। सबसे लंबी स्लाइड जो होती है वो आपकी लीनियर स्लाइड होती है। उसके बाद में हम लोग जो है वो बात करते हैं आगे हाफ नट लीवर। तो यहाँ पर ये कुछ लीवर्स होते हैं, तो ये हाफ नट लीवर्स मशीन के अंदर जो है वो लगे होते हैं। और उसके बाद में एप्रॉन, तो इसको हम लोग जो है वो यहाँ पर ये वाला जो पार्ट होता है इसको हम लोग जो है वो एप्रॉन कहते हैं। जो यहाँ पर आप नीचे वाला जो है इसको आप कैरेज को लॉक अनलॉक कर सकते हैं यहाँ से, तो ये वाला पार्ट आपका जो है वो एप्रॉन कहलाता है।
आगे बढ़ते हैं हम लोग। कैरेज एंड कैरेज की कुछ और parts भी हैं, जैसे आपका टूल पोस्ट आता है यहाँ पे, तो यहाँ पर आप लोग different types of the tool post इसके अंदर जो है होता है। तो जहाँ पर कटिंग टूल लगा होता है वहाँ पर उसको टूल पोस्ट कहा जाता है। वहाँ पर हम अलग अलग प्रकार के कटिंग टूल्स हम लोग जो है वो लगा सकते हैं। तो कटिंग टूल के भी टाइप्स होते हैं, फोर वे टूल पोस्ट और क्विक चेंजर टूल पोस्ट। तो आप यहाँ पे देख रहे हैं कि यह जो नट लगे हुए हैं इस प्रकार का जो टूल पोस्ट जिस मशीनों में लगा होता है उनको फोर वे टूल पोस्ट कहा जाता है। और क्विक चेंजर टूल पोस्ट जो होता है आपका, वहाँ पर क्या होता है कि इस प्रकार का जो टूल होता है डायरेक्टली जो है वो जल्दी से चेंज हो जाता है, उसको क्विक चेंजर जो टूल पोस्ट है उसको कहा जाता है। उसके बाद में टूल पोस्ट की, तो ये आपकी टूल पोस्ट की की होती है। तो यहाँ पर आप इसके अंदर जो है वो नट का खांचा बना होता है और आराम से जो है वो आप इसको चेंज कर सकते हो, नट इससे आराम से खोल सकते हैं। कटिंग टूल्स, तो इस प्रकार का जो मशीन के अंदर हम लोग lathe machine के अंदर सिंगल पॉइंट कटिंग टूल्स जो है वो हम लोग यूज़ करते हैं। तो यह एच एस एस की एक रॉड होती है। तो एच एस का मतलब होता, होता है हाई स्पीड स्टील। तो हाई स्पीड स्टील की जो है वो एक रोड को जो है वो ग्राइंड करके इसका जो है वो पॉइंट कटिंग पॉइंट बनाया जाता है और इसको कटिंग पॉइंट को बनाने के बाद में मेटल को रिमूव करवाया जाता है और इसको जो है वो टूल पोस्ट के अंदर जो है वो बांध करके और मशीन से वर्किंग किया जाता है। उसके बाद में कूलेंट सिस्टम, तो मशीन के अंदर जो है वो कूलेंट सिस्टम भी लगा होता है। कुछ मशीनों के अंदर मैनुअली जो कूलेंट सिस्टम होता है और कुछ मशीनों के अंदर जो है वो ऑटोमेटिकली जो है वो कूलेंट सप्लाई जो है वो दी जाती है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि किस प्रकार से जो है मशीन के अंदर जो कूलेंट सिस्टम है वो लगा हुआ होता है। लीड स्क्रू, तो मशीन के अंदर जो है वो ऑटोमेटिकली पावर को देने के लिए, मतलब ऑटोमेटिकली फीड देने के लिए और जो है वो आपका लीड स्क्रू जो है वो आपका लगा होता है। और कुछ मशीनों में जो है वो फीड रोड भी लगी होती है। टेलस्टॉक का क्या काम होता है, तो टेलस्टॉक जो है वो हैवी जो जॉब्स होती है उसको जो है वो सपोर्ट करता है और हैवी एंड भारी जॉब को सपोर्ट करने के लिए टेलस्टॉक का यूज़ करते हैं। और parts बहुत सारे होते हैं टेलस्टॉक के, जैसे स्पिंडल होता है, आप यहाँ पे देख रहे हो ये स्पिंडल है आपका। और उसके बाद में दूसरा पार्ट आता है आपका स्पिंडल क्लैंप, टेल टेलस्टॉक क्लैंप, और बहुत सारे parts जो है वो यूज़ होते हैं। उसके बाद में स्टडी रेस्ट, फिक्स्ड स्टडी, तो यहाँ पे जो है वो स्टडी रेस्ट का यूज़ भी किया जाता है। स्टडी रेस्ट का यूज़ जो होता है वो किस प्रकार से हम लोग करते हैं, बहुत ही भारी जॉब जो होती है तो उनको जो है वो सपोर्ट करने के लिए इस प्रकार का एक पार्ट होता है, उसको हम लोग स्टडी रेस्ट कहते हैं। तो यह स्टडी रेस्ट जो है वो काफ़ी जो है वो यूज़ किया जाता है। इस प्रकार से देख रहे हैं आप कि यहाँ पर एक साइड जो है आपकी चक में फिटेड है और दूसरी साइड जो है वो आपकी इस स्टडी रेस्ट के अंदर जो है वो बिल्कुल सेंटर टू सेंटर जो है वो इसमें फिट की जाती है। तो यहाँ पर जो है वो इसका यूज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट तरीके से किया जाता है। हैवी एंड लॉन्ग जॉब को भी सपोर्ट करता है, बीच में से सपोर्ट करने के लिए स्टडी रेस्ट का यूज़ जो है वो किया जाता है।
तो lathe डॉग कैरियर, तो lathe डॉग कैरियर जो है उसका भी यूज़ जो है वो lathe machine के अंदर जो है वो वर्क पीस को अराउंड क्लैंप करने के लिए जो है वो यूज़ किया जाता है। तो <clears throat> चिप ट्रे, चिप ट्रे का यूज़ कहाँ पर करते हैं हम लोग? तो चिप ट्रे जो होती है उसके अंदर आप लोग जो है वो मशीन के जो कटिंग जो भी मटेरियल्स कट के जो नीचे गिरता है वो आपका सारा का सारा चिप ट्रे के अंदर गिरता है। और यहाँ पर जो आप देख रहे हैं कि बहुत सारे जो टूल्स हैं आप लोग यहाँ पे बिल्कुल इस ट्रे के अंदर आप जो है वो आसानी से रख सकते हैं। तो lathe machine की जो लेग्स होती हैं, तो lathe machine की जो सबसे बेस नीचे बिल्कुल जो टांगे बनी होती है ये आपकी जो है वो lathe machine की लेग्स कहलाती हैं, ठीक है। तो जिनके ऊपर पूरी lathe machine का जो है वेट है वो बिल्कुल जो है वो रहता है। तो lathe machine की जो इनको हम लोग लेथ की लेग कहते हैं। तो typesoflathemachine, तो lathe machine में सबसे पहले हम लोग यूज़ करते हैं सेंटर लेथ, और इस प्रकार की मशीन को जो है वो सेंटर लेथ कहा जाता है। उस पर उसके बाद में इंजन लेथ, इस प्रकार की मशीन आप देख रहे हैं इनको हम लोग इंजन लेथ के नाम से जानते हैं। सेकंड आता है आपका बेंच लेथ, तो छोटे काम के लिए जो है वो lathe machine जो बेंच पे रख करके वर्किंग की जाती है उसको बेंच लेथ कहते हैं। और उसके बाद में आता है आपका ट्रेसर लेथ, तो ट्रेसर लेथ इस प्रकार से आप देख रहे हैं यूज़ होती है, ये ट्रेसर लेथ है आपकी। और उसके बाद में आप देख रहे हैं टरेट लेथ, जैस मशीन के अंदर टरेट लगा होता है उसको हम लोग टरेट लेथ भी कहते हैं। और उसके बाद में हम लोग बात करेंगे कंप्यूटर कंट्रोल्ड लेथ, जिसको हम लोग CNC machine के नाम से भी जानते हैं। यह मशीन आपकी ऑटोमेटिकली ऑपरेटेड होती है बाय कंप्यूटर कमांड्स के द्वारा, जी कोड एम कोड के द्वारा इसको जो है वो कंट्रोल किया जाता है। तो दोस्तों आज का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप।